नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। एक अनफॉर्चुनेट न्यूज़ है दोस्तों, अब तक आपने सुना ही होगा, रशिया Ukraine वार के दौरान the biggest transport plane Antonov 225 जिसका नाम है म्रिया, इसे डिस्ट्रॉय किया है रशियन फोर्सेस ने। तो Antonov 225 Mriya के बारे में बेसिक डिटेल्स समझने की कोशिश करेंगे। न्यूज़ से आया था दोस्तों, fourth day of Russian invasion Ukraine के टाइम पर रशिया ने largest plane in the world called Ukraine's Antonov 225 cargo plane को डिस्ट्रॉय किया है। कई सारे रिकॉर्ड्स है Antonov A N two two five Mriya के पास। एक ओवरसाइज्ड एयरक्राफ्ट है, हेवीएस्ट एयरक्राफ्ट एवर बिल्ट है, largest wing span of any aircraft in operational service है। It has the capability to carry up 640 tons. इतना बड़ा एक एयरक्राफ्ट है दोस्तों, Ukraine के लिए एक बहुत बड़ा एसेट था। Ukraine इस एयरक्राफ्ट का नाम रखा था म्रिया। म्रिया मतलब Ukraine लैंग्वेज में ड्रीम होता है, तो बेसिकली Ukraine के लिए एक ड्रीम जैसा था Antonov 225। तो इस वार ने इतना बड़ा एक एसेट को कंप्लीटली डिस्ट्रॉय किया है। वैसे हुआ क्या था दोस्तों, फरवरी 24 को एक फियर्स एयर बैटल ब्रोकआउट होता है रशिया एंड Ukraine के बीच में। आपको पता है Russia full scale military offensive already launch किया है कीव के against in the name of a special operation. सबसे पहले रशिया ने कीव बोरिस्पिल इंटरनेशनल एयरपोर्ट को बॉम्ब किया। इसके बाद होस्टोमेल Antonov एयरपोर्ट को वो टारगेट किया जो कीव से 15 माइल्स दूरी पर है। अब देखिए दोस्तों, Antonov एयरक्राफ्ट के डिस्ट्रक्शन से रिलेटेड अब काफ़ी सारे न्यूज़ निकल के आ रहा है। एक न्यूज़ ये है कि Ukraine ने 6 रशियन एयरक्राफ्ट को शूट डाउन किया, इसके रिवेंज में रशिया ने A N two two five के ऊपर बॉम्ब किया करके। आप देखिए एक्चुअली हुआ क्या है, ये तो कुछ ऑथेंटिक रिपोर्ट्स आने के बाद ही हमें पता चलेगा, पर अभी के लिए A N two two five Mriya destroy हो चुका है। अब दोस्तों brief history of Antonov A N two two five. Antonov A N two two five was design by Russian engineer Viktor Tolmachev. इतना बड़ा एक एयरक्राफ्ट डिजाइन करने के पीछे एक स्टोरी है, वो ये है दोस्तों, सोवियत स्पेस प्रोग्राम के लिए जितने हेवी रॉकेट बूस्टर्स, ऑर्बिटर्स वगैरह एयरलिफ्ट करने के लिए बहुत बड़ा एक एयरक्राफ्ट चाहिए था। तो इसके लिए बेसिकली स्पेसिफिक पर्पस के लिए Antonov A N two two five को डिजाइन किया गया था। उससे पहले और एक एयरक्राफ्ट था रशिया के पास, वो था म्यासिस्चेव वी एम टी। ये पुराना हो चुका था, तो उसी को रिप्लेस करने के लिए A N two two five develop किया था। और ये जो Antonov A N two two five का ओरिजिनल मिशन एंड ऑब्जेक्टिव्स जो है, that were similar to United States shuttle carrier aircraft. United States का भी एक शटल कैरियर एयरक्राफ्ट था, उसी का सेम मिशन एंड ऑब्जेक्टिव्स था A N two two five का भी। देखिए आप सबको पता है यूएसए और रशिया के बीच में कोल्ड वॉर चलता था, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में कौन ज़्यादा एडवांस हो रहा है, इसी के बीच में कंपटीशन चलता था रशिया एंड यूएसए के बीच में। तो रशिया कुछ करेगा तो यूएसए उससे एडवांस कुछ करता था, यूएसए कुछ करेगा उससे एडवांस करने की कोशिश रशिया करता था। तो इसी बीच में स्पेस टेक्नोलॉजी में भी आगे निकलने के लिए दोनों के बीच में जो कोल्ड वार चल रहा था ना दोस्तों, उसी टाइम पर Antonov AN two two five भी डिजाइन किया गया था, right. It took its first flight on December 21, 1988, but following the collapse of Soviet Union in 1991, Buran program cancel करना पड़ा and was placed in storage in 1994. देखिए दोस्तों, पहला फ्लाइट तो दिसंबर 21, 1988 में हुआ था। फिर 1991 में सोवियत यूनियन का कोलैप्स हो जाता है और बुरन प्रोग्राम जो स्पेस प्रोग्राम था, सोवियत स्पेस प्रोग्राम, वो कैंसिल हो जाता है। इसके बाद A N two two five को स्टोरेज में रखा गया 1994 में। तब से लेके अब तक इस प्लेन को मिलिट्री सर्विसेज के लिए यूज करता था, बेसिकली सेवरल कंट्रीज में सप्लाईज वगैरह ट्रांसफर करने के लिए, क्योंकि इस एयरक्राफ्ट के अंदर 600 टन से ज्यादा आइटम्स आ जाता है, ठीक है। एंड 2020 पैंडेमिक के दौरान A N two two five participated in relief effort also by conducting flights to deliver medical supplies and all. तो बेसिकली मेडिकल सप्लाईज वगैरह एक ही बार में large amount of medical supplies वगैरह ट्रांसपोर्ट करने के लिए एन टू टू फाइव जैसे एयरक्राफ्ट बहुत काम का है, है कि नहीं। तो कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के दौरान एन टू टू फाइव बहुत ही हेल्पफुल था। और इस plane holds several world records, क्या क्या है, for carrying the heaviest single cargo item ever sent by air fleet along with the world's longest piece of air cargo among several others, ठीक है। हेवीएस्ट सिंगल कार्गो आइटम मतलब दुनिया में इतना हेवीएस्ट एक सिंगल कार्गो आइटम किसी और एयरक्राफ्ट में अभी तक भेजा नहीं है। और world's longest piece of air cargo भी इसी एयरक्राफ्ट के अंदर ट्रांसपोर्ट किया था। तो दोस्तों finally what's next for Antonov A N two two five. Ukroboronprom जो Ukraine का एरोस्पेस एंड डिफेंस कंपनी है, इन्होंने ये अनाउंस किया है प्लेन को रिस्टोर किया जाएगा at Russia's expense at an estimated cost of three billion dollars. मतलब इस एयरक्राफ्ट को रिस्टोर करने में जो खर्चा है वो रशिया को देना पड़ेगा, ऐसे उक्रोन बोरोन प्रोम में अनाउंस किया है। अब क्या होगा वो टाइम ही बताएगा। और ये रिस्टोरेशन के लिए कम से कम पाँच साल लगेगा, ये भी बोला है इन्होंने। ये भी बोला है जितने भी कॉस्ट है वो रशियन फेडरेशन को उठाना पड़ेगा। नेशनल डैमेज क्रिएट किया है Ukraine का aviation and air cargo sector के लिए। तो दोस्तों दैट्स एंड ऑफ इट। अब आप सोचिए दोस्तों, इतनी मेहनत करके, इतने पैसे खर्च करके, इतने दिमाग लगा के एक एयरक्राफ्ट को बनाया और उसे एक स्पेशल ऑपरेशन के नाम पर पूरी तरह डिस्ट्रॉय करना, ये किसी भी हाल में जस्टिफाइड नहीं है। इधर कौन विनर्स है ये भी समझ में नहीं आ रहा है। पर यह बात भी अलग है, एक वार के टाइम पर कोई जस्टिफिकेशन नहीं ढूंढते हैं। फिर भी ये जो लॉस हुआ है ये केवल Ukraine को नहीं हुआ है, ये पूरी दुनिया का लॉस है। मैंने आपको पहले ही बोला था, न जाने कितने कंट्रीज़ को पैंडेमिक के टाइम पर मेडिकल सप्लाईज वगैरह पहुंचाने में ये एयरक्राफ्ट काम आया था और न जाने कितने और कंट्रीज़ के लिए काम आएंगे फ्यूचर में। तो ये पूरा जो प्लान है सब कुछ खत्म हुआ है एक बॉम्ब ब्लास्ट में। तो हम भगवान से यही प्रार्थना कर सकता है जितनी जल्दी हो सके ये वार ख़त्म हो जाए और आगे इस तरह की अनफॉर्चुनेट एक्टिविटीज़ ना हो जाए। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.